Hello friends, welcome back to the channel. आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे wonder of science का पहला इंट्रोडक्शन। फिर रेगुलर हम इस क्वेश्चंस को करते रहेंगे, एक एक करके हम पूरे part of wonder of science देखते हैं। तो wonder of science में सात में से सात नंबर कक्षा बारहवीं, कक्षा दसवीं, कक्षा ग्यारहवीं और कक्षा नौवीं के लिए आपके लिए लेकर आए हुए हैं हम। Welcome to the channel. तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं wonder of science. सबसे पहले हमको लिखना होगा आउटलाइन। जैसे हम आउटलाइन लिखते हैं, आउटलाइन के बाद हम पॉइंट डाल करके या डॉट लगा करके इंट्रोडक्शन लिखें। इंट्रोडक्शन के बाद कंट्रोल ऑफ नेचर लिखें, control of nature, means of travelling, उसके बाद लिखें इलेक्ट्रिसिटी, उसके बाद लिखें मीन्स ऑफ रिक्रिएशन, उसके बाद लिखें मेडिकल फैसिलिटी, उसके बाद लिखें मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, उसके बाद लिखें कंप्यूटर और लास्ट लिखें उसके बाद Conclusion. इस प्रकार से हमारे पास टोटल नौ पॉइंट्स हो चुके हैं। हम नौ में से कोई सात पॉइंट्स को लिख सकते हैं तो भी सात में से सात नंबर लेने के लिए पर्याप्त हैं, परंतु हम बहुत ही छोटा-छोटा लिखेंगे ताकि जल्दी याद हो, इसलिए हम नौ पॉइंट लिख लेते हैं ताकि हमें पूरे में से पूरे नंबर मिलने के चांसेस रहें। तो चलिए पहला हम देखते हैं इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन कोई भी जब ऐसे हम लिखा करते हैं या हिंदी में निबंध लिखा करते हैं तो सबसे पहले प्रस्तावना लिखते हैं, इंट्रोडक्शन लिखते हैं। इंट्रोडक्शन में बहुत सारी चीज़ें लिखते हैं जो आप उसके बारे में अभी तक जान पाए हो या जो आप उससे समझते हो और जानते हो। फिर उसके बाद उससे संबंधित चार पांच पॉइंट हम लिखा करते हैं जो कि हमने लिखा है, जिसमें एक कंट्रोल ऑफ नेचर है कि प्रकृति पर साइंस ने कैसे कंट्रोल किया है। फिर है मीन्स ऑफ ट्रेवलिंग कि यातायात के साधनों में साइंस का क्या योगदान रहा है। फिर है इलेक्ट्रिसिटी कि बिजली का हमारे जीवन में क्या महत्व है। और फिर है मीन्स ऑफ रिक्रिएशन या एंजॉयमेंट, एंजॉयमेंट के कौन-कौन से साधन साइंस के द्वारा, टेक्नोलॉजी के द्वारा और बना दिए गए हैं। और फिर है मेडिकल फैसिलिटी, हॉस्पिटल फैसिलिटी कि हॉस्पिटल से कितनी जल्दी बड़ी से बड़ी बीमारी का इलाज होना पॉसिबल है। फिर है मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, तो कम्युनिकेशन के बातचीत करने के नए नए क्या क्या साधन आ चुके हैं। और कंप्यूटर है, कंप्यूटर के बारे में तो आप लोग जानते ही होंगे। और जैसा कि आउटलाइन में सबसे लास्ट पे निबंध में किसी भी ऐसे में जब हम लिखते हैं तो Conclusion ऐड कर देना चाहिए ताकि हमें एग्जामिनर इंट्रोडक्शन और Conclusion देखकर आंसर अच्छे से अच्छे नंबर दे दें। तो Conclusion यानी होता है उपसंहार। आपने इतना सब कुछ लिख कर के लास्ट में जो निष्कर्ष निकाला है, जो समझा है उससे, वो Conclusion पर लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन क्या है देखते हैं। तो हमने लिखा कि it is the age of science, यह विज्ञान का युग है। We are living in the age of science, हम विज्ञान के युग में रह रहे हैं। It has made our life easy and more comfortable, इसने हमारे जीवन को ईजी और मोर कंफर्टेबल, अब बहुत ही आरामदायक बना दिया है। और science has given us many wonderful things. Science ने हमें कई अद्भुत चीज़ें दी है। तो शुरुआत करते हैं कि it is the age of science. It का मतलब होता है यह है, इसका मतलब है, द एज का मतलब वह, यह युग, और ऑफ साइंस मतलब साइंस का, विज्ञान का। तो यह विज्ञान का युग है, हमने लिखा। और we are living in the age of science. We मतलब होता है हम, और लिविंग मतलब होता है रहना, in the age of science, age मतलब युग और साइंस यानी कि विज्ञान, ऑफ यहाँ पे लगा सकते हैं। The age of science, the age of science. तो we are living in the age of science. और it has made our life easier and more comfortable. इसने हमारे जीवन को इजी बना दिया है और मोर कंफर्टेबल कर दिया है। Science has given us many wonderful things. Science ने हमें कई अद्भुत वंडरफुल थिंग्स वस्तुएं दिया है। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे क्या नया है। दूसरा पॉइंट्स बहुत ही जल्द आपके लिए लेकर आएंगे। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्लेलिस्ट पर जाकर पूरे वीडियो देख लीजिए। जब तक खुश रहिए और मुस्कुराते रहिए।